हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और आप सबका स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अगर हेल्थ ही अच्छी नहीं है तो फिर पढ़ोगे कैसे। तो आज हम देखने वाले हैं ratio and proportion और ये हमारी सेकंड क्लास है इसकी, ठीक है। पहली क्लास में concept कवर किया था, ठीक है, आज इसकी क्लास है सेकंड, ठीक। फर्स्ट में हमने पूरा concept और कुछ क्वेश्चंस भी लगाए थे, ठीक है। आज की जो क्लास है इसमें केवल क्वेश्चन ही क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट बात क्या है, जो क्वेश्चंस हैं कुछ practice mock के हैं, कुछ sarvesh verma के हैं, ठीक है, कुछ इधर उधर के हैं, कुछ खुद के बनाए हुए हैं मेरे सेल्फ मेड है, ठीक है। और प्रीवियस ईयर कोई नहीं है, क्यों? प्रीवियस ईयर टाइप है, जो प्रीवियस ईयर है उसकी एक अलग से वीडियो आ रही है, ठीक है। 2022 में जितने भी पेपर हुए ना ibps ने जो करवाए, सबके topic वाइज वीडियो आ रही है। स्लॉक्स के सारे क्वेश्चंस एक साथ होंगे, चाहे वो आरआरबी के हों, sbi के हों, कोई सा भी हो, सबके एक साथ होंगे। इनइक्वालिटी एक साथ होंगे, puzzles एक साथ होंगे, डीआई एक साथ होंगी, जो भी topic होगा उसके क्वेश्चन साथ में होंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, a sum of 7000 is divided among A B C in such a way that the shares of A and B are in the ratio two ratio three and those of B and C are in the ratio four ratio five, then the amount received by C is, ठीक है। अब इसने C के द्वारा अमाउंट जो मिला है वो पूछा है। देखो मैंने concept वीडियोस में ये चीज़ें बहुत डिटेल में बताई थी। देखो ए बी सी हम तीनों लिखेंगे, पहले उसने क्या बोला है, ए और बी का बोला है ना ratio, तो टू ratio थ्री लिख दो, ठीक है, टू ratio थ्री। फिर आगे क्या बोला है, बी और सी का कितना देखा है, चार और पाँच, तो यहाँ लिखो चार और यहाँ लिखो पाँच, एडजेसेंट से फिल कर दो उन्हें, तीन, यहाँ का चार, ठीक है। अब देखो दो से कुछ है यहाँ पे कटने का, आप क्या होगा, नहीं है, इसमें तो है, इसमें नहीं है, ठीक है। अब तीन में इसमें नहीं है, पाँच से किसी में नहीं है, तो ratio कितना आ गया, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक, ये ratio आ गया। अब देखो हमसे सम की बात करिए ना, sum, a sum of seven thousand is divided among A B C. अब इस सम का मतलब ये ऐड वाला सम नहीं है, ये तो एक लैंग्वेज है कि उसके पास सात हज़ार रुपये हैं, बट इन तीनों के मिल, इन तीनों को इन तीनों में डिवाइड करें मतलब टोटल भी सात हज़ार ही रहा, रहा होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारा रेशियोज़ है ना, आठ, बारह और पंद्रह, इनका सम किसके इक्वल होगा, सात हज़ार के इक्वल, ठीक है। के को मतलब हज़ार बोलते हैं। तो देखो बारह आठ बीस, बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस दस पैंतीस, तो ये वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी फाइव, और थर्टी फाइव की वैल्यू किसके इक्वल है, सात हज़ार के, ठीक है। अब पैंतीस इंटू टू सेवेंटी और डबल ज़ीरो, तो एक के की एक की वैल्यू, एक अजम्पशन की वैल्यू कितनी है, दो हज़ार, ठीक है, दो सौ, ठीक। अब हमसे जो भी पूछेगा हम बता देंगे। अब उसने पूछा है find amount received by C. अब देखो सी के पास कितना है, पंद्रह, ठीक है, और पंद्रह इंटू अगर एक की, एक के पास दो सौ है तो पंद्रह का कितनी होगी, आप कहोगे पंद्रह इंटू दो सौ, तो ये कितना आ गया, पंद्रह नहीं तीन के, ठीक है, तीन के।
तो आंसर कितना आ गया? Three thousand, option number C. ठीक है, आंसर मैं देखो नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि जो practice करने वाले होते हैं ना फिर उनको दिक्कत होती है, आंसर दिख जाता है तो। ठीक है, आंसर को मैं हाईलाइट कर देता हूँ। ठीक, अब मूव करते हैं next question. Question number two है, what is the ratio whose term differ by forty and the measure of which is two ratio seven. अब दो नंबर्स पूछे हैं, इस डिफर का मतलब आपको पता लग गया होगा डिफरेंस, कि एक्स और वाई दो नंबर हैं, उनका डिफरेंस कितना चालीस है और उनका ratio कितना है टू बाई सेवन। तो ये तो ऑप्शन से खेल लो। देखो कैसे, अब हमें, हमें ऐसे नंबर चाहिए जिनका डिफरेंस चालीस हो। देखो सोलह बहत्तर का डिफरेंस चालीस है, आप कहोगे नहीं। पंद्रह छप्पन और पंद्रह का आप कहोगे नहीं। चौदह और छप्पन का आप कहोगे छः से चार के दो, ये भी नहीं है। अब छप्पन और साठ का आप कहोगे हाँ यही है, तो डिफरेंस से काम हो गया। ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल मानो कि एक पेयर और होता जिसका डिफरेंस ये यार होता तो हम ratio से देखते। अब देखो सोलह ratio छप्पन है, एट टू जा सिक्सटीन, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो ratio भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, अब देखो three, two number are in the ratio three ratio five. ठीक है, if nine is subtracted from each then the ratio are in the twelve ratio twenty three, the second number is. उसने बोला है कि दो नंबर है, नंबर वन, ठीक है, और उनका ratio कितना है तीन ratio पाँच, तीन ratio पाँच। अब बोलता है दोनों में से नौ सब्ट्रैक्ट कर दिया फ्रॉम ईच बोला है ना, ठीक है, तो अब उनका ratio हो गया बारह ratio तेईस। ठीक है, अब देखो दोनों में से सेम सेम नंबर डिलीट किया है, मतलब माइनस किया है, तो अलग अलग तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। तो इसका मतलब क्या है कि नौ में से इसका एक नौ तीन से कितना बन गया बारह, तो मतलब कितने का एडिशन हुआ इसमें नौ का। अब ये पंद्रह से तेईस बन गया तो कितना हो गया अट्ठारह। ठीक है, अब देखो एक तरफ नौ से एक तरफ नौ सब्ट्रैक्ट किया तो यहाँ पे ratio आया नौ, एक तरफ अट्ठारह करा, अट्ठारह ऐड करा तो तेईस आया है ना। नौ और अट्ठारह दोनों आ, को हमें इक्वल करना पड़ेगा, क्यों, इफेक्ट तो दोनों पे सेम ही आना चाहिए ना। तो एक काम करो, इसका क्या डिफरेंस है, आप कहोगे तीन में से दो गया एक, दो में से एक गया एक। ठीक है, अब इसका कितना डिफरेंस है, पाँच और तीन का, आप कहोगे दो है, दो। तो एक काम करो, ऊपर वाले को ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दो और नीचे वाले को दो से। मैं इन रेशियोज़ को दोबारा लिख रहा हूँ, तीन ratio पाँच, बारह ratio ट्वेंटी थ्री, इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दो, इसको दो से। अब देखो कितना आएगा, three into thirty three, three eleven into three thirty three, eleven into five fifty five. ठीक है, अब देखो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और twenty three into six forty six. अब देखो करके कितना आ रहा है। ठीक है, देखो तेरह में से चार गया नौ, पंद्रह में से छः गया नौ। देखो अब नौ नौ का आ गया ना, दोनों जगह सेम हो गया, तो इसका मतलब क्या है, अब एक की वैल्यू एक के बराबर हो गई। देखो नौ नौ ही माइनस किया था उसने, और हमारे पास जो रेशियो कम वो मिल रहा है माइनस, वो भी नौ मिल रहा है, तो उसका मतलब क्या है, एक की वैल्यू एक हो गई, ठीक है। अब उसने क्या पूछा हमसे, द सेकंड नंबर इज़, देख लो अब सेकंड नंबर क्या है, फोर्टी सिक्स है, तो इसका आंसर कितना होगा, इसका आंसर फोर्टी सिक्स माइनस करके है, जो इनिशियल जो ओरिजिनल नंबर है ना वो फिफ्टी फाइव है। तो इन बातों का बहुत ध्यान रखना है कि आपको इनिशियल पूछा है कि फाइनल पूछा है। अब उसने कुछ नहीं बोला, उसने तो इनिशियल पूछा है ना, तो इसका मतलब क्या है, इसका आंसर फिफ्टी फाइव, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। यहाँ नीचे लिख देता हूँ, और ये है इसका आंसर फिफ्टी फाइव, ठीक। मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। अगर देखो ये दोनों रेशियो बराबर होते ना, तो हमको ये जो गणित करनी पड़ी, ये जो मैथ्स लगानी पड़ी ये वाली, तो ये नहीं करनी पड़ती हमें, ठीक है। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, थ्री पे। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है, in a mixture of sixty litres the ratio of the milk and water is two ratio one. देखो साठ लीटर का मिक्सचर है, अब मिल्क और वाटर का रेशियो कितना है, आप कहोगे टू रेशियो वन है, ठीक है। अभी हमें इनकी वैल्यू निकालने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत पड़ेगी तो हम निकाल लेंगे, ठीक है। आगे बोलता है if the ratio of the milk and water is to be one ratio two, then amount of the water to be further added is. देखो उसने क्या बोला है, amount of water, water to further added, मतलब उसने पानी ऐड करा है। अब बोल रहा है कि हमें रेशियो कितना बनाना है, वन रेशियो टू बनाना है, ठीक है। तो इसको करो वन, इसको करो टू, ठीक है। अब देखो उसने पानी ऐड करा है, ठीक है, वाटर तो उसने ऐड करा है, पर क्या उसने मिल्क ऐड किया है? आप कहोगे आ, नहीं। क्या उसने मिल्क निकाला है? आप कहोगे नहीं। जब मिल्क निकाला ही नहीं है ना, ऐड किया है, तो मिल्क का तो रेशियो सेम होना चाहिए था ना, पहले भी दो था तो अब भी दो होना चाहिए था। तो आप काम करो उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना आ जाएगा, टू रेशियो फोर, ठीक है। अब देखो मिल्क पहले भी दो हो गया, अब भी दो हो गया। अब उसने बोला कि हमने वाटर ऐड करा है, वाटर ऐड करा है, तो देखो पहले रेशियो वाटर का था एक, अब हो गया चार, तो मतलब उसने कितने यूनिट, एक से चार हो गया, तो मतलब कितनी यूनिट ऐड करा, तीन यूनिट, ठीक है। और उसने क्या बोला कि जो इनिशियल मिक्सचर है ना वो कितना है, साठ लीटर का है, ठीक है, साठ लीटर का। देखो अब टू प्लस वन कितना होता है, आप कहोगे तीन, टू प्लस वन कितना होता है, आप कहोगे तीन, ठीक है। अब तीन की वैल्यू कितनी दे रखी है, साठ, तो एक की वैल्यू कितनी दी है, बीस, ठीक है, बीस। अब देखो अब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री इंटू ट्वेंटी, आप कहोगे साठ, साठ। अब जो न्यू मिक्सचर है उसकी वैल्यू कितनी है, चार, तो चार इंटू ट्वेंटी आप कहोगे अस्सी, तो जो न्यू वाटर है वो कितना है, वो अस्सी लीटर है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, एट्टी।
अब अगर आप इसका आंसर 80 करने वाले हो ना तो आपने क्वेश्चन फिर ध्यान से पढ़ा नहीं। Amount of water to be further added, मतलब जो और ऐड किया गया है। अब देखो कितना ऐड किया था, तीन यूनिट, ठीक है, तीन यूनिट ऐड किया था, ठीक है। तो इसका आंसर कितना है, सिक्सटी, ठीक है। एट्टी नहीं है, एट्टी क्या है, टोटल अमाउंट है ऐड करने के बाद में। तो आंसर इसका कितना है, सिक्सटी, ठीक है, आंसर है इसका सिक्सटी, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। इन जो रेशियो वाले क्वेश्चन होते हैं ना, उसमें तीन चीज़ें पूछी जाती हैं, एडिड, एडिड, इनिशियल और फाइनल, ठीक है। अब देखो आप करोगे तो सही क्वेश्चन, बट कभी इसकी जगह ये मार्क कराओगे, इसकी जगह ये मार्क कराओगे, तो इसलिए क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना। मैंने एट्टी क्यों निकलवाया था यहाँ पे, जिससे कि मैं आपको बता सकूँ कि ऐसी गलती होती है। उसने बोला फर्दर एडिड, तो मतलब एडिट में तो हमें ये पूछ बताना था ना, और हमने बताया क्या ये, तो इसका आंसर कितना था, एडिड वाला, मतलब साठ, ठीक है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है the expense of a hotel consist of two parts, ठीक है। One part varies with number of inmates while the other is constant, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, जो एक्सपेंस है ना वो वेरी करता है किसके साथ में, एक नंबर ऑफ इनमेट्स और दूसरा क्या है, दूसरा जो है वो कांस्टेंट है। तो इसको हम ऐसे लिख लेते हैं प्लस, ठीक है, ये आपको समझाने के लिए, ठीक है। While the number of the inmates is 200 and 250, the expenses are respectively 1300 and 1600। अब क्या बोल रहा है कि जब इनमेट्स 200 हैं तो खर्चा तेरह सौ रुपये है, अब जब 250 हैं इनमेट्स तो खर्चा है सोलह सौ रुपये। Then the expense of 300 inmates are, देखो ये क्वेश्चन तो एक सिंपल नॉर्मल सा है दिमाग का, मतलब कॉमन सेंस का। अगर आप कुछ नहीं पता, कॉमन सेंस पता आप निकाल लोगे। तो एक्सपेंस का मतलब क्या है, लोगे कैसे, देखो एक्सपेंस कितना है, उसने कहा अगर 200 इनमेट्स हैं तो कितना खर्चा है, तेरह सौ रुपये, ठीक है, तेरह सौ। जब कब है 200 इनमेट्स, ठीक है, और एक इनमेट्स का खर्चा कितना है हमें नहीं पता, तो एक्स प्लस के, के क्या है, ये जो कांस्टेंट वाला खर्चा है ना, उसने बोला है ना कि टू पार्ट्स में one varies and the with the number of the inmates while the other is constant, तो ये जो कांस्टेंट वाला है वो ये है, ठीक है। ये वेरी क्यों करेगा, सपोज एक्स की वैल्यू जो भी है, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, अगर 200 है तो 200 एक्स हो जाएगी, 300 है तो 300 एक्स हो जाएगी, 500 है तो 500 एक्स हो जाएगी, इसलिए ये वेरी करेगी, ठीक है। तो उसने बोला है जब 200 इनमेट्स हैं तेरह सौ रुपये है, फिर बाद में क्या बोला है उसने, बाद में बोला है कि जब 250 इनमेट्स हैं तो सोलह सौ रुपये है। तो देखो अब देखो सोलह सौ रुपये कब, जब ढाई सौ इनमेट्स हैं, दो सौ पचास एक्स प्लस के, देखो दो ही क्वेश्चन है, दो ही वेरिएबल है, तो आप एक काम करो माइनस कर दो, के से के उड़ जाएगा ना, उड़ गया। अब देखो सोलह सौ, सोलह सौ तेरह सौ गया आपका कोई तीन सौ, ठीक है, और दो सौ पचास में से दो सौ गया आपका कोई पचास एक्स, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आई आपका हो गए सिक्स आई। देखो जीरो से जीरो, फाइव सिक्स थर्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, सिक्स आ गई, ठीक है। अब हम कुछ भी निकाल सकते हैं, के की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, इनमेट्स की निकाल सकते हैं, कुछ भी निकाल सकते हैं, ठीक है। आगे क्या बोलता है, Then the expense of the three hundred inmates are, तो 300 इनमेट्स का खर्चा पूछ रहा है। देखो ई इक्वल्स टू 300, ये हो गए इनमेट्स, ठीक है, इंटू एक्स प्लस के। अब देखो एक्स की वैल्यू हमें पता है 6 है, तो ये हो जाएगा 300 इंटू छः, बट हमें के की वैल्यू नहीं पता ना, तो के की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी। तो किसी भी एक इक्वेशन में रख दो, चलो इसमें रख देते हैं 1300 इक्वल्स टू दो सौ एक्स प्लस के। इस वाली इक्वेशन को मैं यहाँ लिखता हूँ तेरह सौ इक्वल्स टू दो सौ एक्स प्लस के, ठीक है। अभी आ गया तेरह सौ, अब दो सौ इंटू छः प्लस के, तो कितना हो गया तेरह सौ और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, बारह सौ प्लस के, तो कितना आ गया तेरह में इसमें बारह सौ गया आपको कि सौ, तो के की वैल्यू कितनी आ गई सौ, ठीक है। तो के की वैल्यू यहाँ रख दो सौ, सौ, ठीक है, सौ, तो कितनी आई थ्री सिक्स eighteen double zero plus सौ, तो कितना खर्चा आ गया उन्नीस सौ रुपये, उन्नीस सौ रुपये। तो इसका आंसर कितना है उन्नीस सौ रुपये, ठीक है, यह है इसका आंसर। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। आप जब फिजिक्स में देखते क्वेश्चन करते थे तो बोलता था ना कि force is proportional to acceleration, तो फिर हम इसको क्या लिखते थे एफ ए एम ए, जो भी क्वेश्चन होता था कि suppose y is directly proportional to x या y and y is inversely proportional to z, तो हम इसको क्या लिख सकते थे y is x upon z, ठीक है, इन्वर्सली में। अब इसको हटाने के लिए हम कोई कांस्टेंट रख देते थे के इंटू एक्स अपॉन जेड, तो ये वही वाला concept है, ठीक है। तो अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the ratio of the price of Cello and Rotomac pens in 2000 were in the ratio of three ratio five, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि 2000 में जो सेलो का और रोटोमैक का पेन था उसका जो रेशियो था प्राइस का वो कितना था थ्री रेशियो फाइव, ठीक है। आगे बोलता है इन 2005, ये 2000 की बात थी, in 2005 the price of the Cello pen triples itself and the price of the Rotomac pen increase by 400। क्या बोलता है कि 2005 में जो प्राइस था सेलो पेन का वो ट्रिपल इटसेल्फ मतलब 3 गुना हो जाता है, ठीक है। तो 2005 में जो प्राइस था सेलो का वो अगर ये थ्री एक्स था तो कितना हो जाएगा नाइन एक्स, ठीक है। And the price of the Rotomac pen increase by hundred, अगर ये फाइव एक्स था तो अब कितना हो गया फाइव एक्स प्लस हंड्रेड, ठीक है। आगे बोलता है then the new ratios of the price of the same pens were four ratio five, जो नया रेशियो है वो फोर रेशियो फाइव का है, ठीक है। What was the original price of the Rotomac. अब देखो ये वैल्यूज़ हैं, ठीक है। अब देखो ये फोर रेशियो फाइव दे रखा है तो रोटो जो आ, सेलो का नया प्राइस है फोर एक्स है और इसका कितना है फाइव एक्स प्लस हंड्रेड, ये किसके इक्वल आ जाएगा फोर अपॉन फाइव, ठीक है।
फाइव के, ठीक है। अब देखो नाइन फाइव नाइन ज़ा, इसकी इससे मल्टीप्लाई कर दो, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव एक्स, ठीक है। अब फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये आएगा इक्वल्स टू में फाइव फोर ज़ा twenty x plus hundred. The ratio of the age of A and B is X ratio Y. A और बी का रेशियो कितना है, एक्स ratio वाई, ठीक। अब आगे बोलता है if A's age is increased by three and B's age is increased by two years then the new ratio of their ages become twenty four ratio twenty five. अब क्या बोलता है, अगर ए की एज दो साल बढ़ जाती है, ये एक्स प्लस टू हो जाती है, और वाई की वो वी की एज तीन कितनी बढ़ जाती है, ए की बढ़ती है तीन साल, ठीक है, तीन साल, वी की बढ़ती है दो साल, तो इनका नया रेशियो बन जाता है चौबीस रेशियो पच्चीस, ठीक है। तो बोलता है given that the sum of their actual age is 93 years then the actual ratio of their ages is. अब बोलता है जो इनकी असलियत की जो एज है असली में वो कितनी है, उसका सम कितना है 93, तो वो कितनी है, एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी दे रखी है हमको, 93 दे रखी है, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमें दे रखी है 93, ठीक है। एक इक्वेशन ये आ गई, एक इससे मिल जाएगी, ये रेशियोज ही तो हैं, तो इनको इक्वेट करके सॉल्व कर दो। देखो पच्चीस ये कितना होता है आपका हो गया पिछहत्तर एक्स, ठीक है। फिर देखो पच्चीस इंटू एक्स आ जाएगा पच्चीस एक्स, ठीक है, ये आ जाएगा पच्चीस तिया पिछहत्तर, ठीक है, ट्वेंटी फोर वाई, और ये कितना आएगा फोर्टी एट, ठीक है। अब देखो twenty five x minus twenty four y, इसको ऐसे लिखो माइनस ट्वेंटी फोर वाई, ठीक। अभी कितना आएगा पिछहत्तर माइनस फोर्टी एट, तो पंद्रह में से आठ गया सात, छः में से चार गया दो, माइनस, तो एक काम करो इसको बैलेंस कर लो, इसको क्या करोगे चौबीस वाई प्लस माइनस पच्चीस एक्स इक्वल्स टू सत्ताईस। एक इक्वेशन अपने पास ये है, एक इक्वेशन अपने पास ये है, तो सॉल्व कर लो। देखो इसमें एक्स निगेटिव में है ना, इसमें एक्स निगेटिव में है, बट इसमें एक्स पॉजिटिव में है, तो एक काम करो इसकी 27 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा twenty seven x, twenty five से मल्टीप्लाई कर दो बन जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स, तो ये कितना आ जाएगा twenty five x plus twenty five y, और एक्चुअल एज कितनी थी ninety three into twenty five, ठीक है। अब देखो ये प्लस ट्वेंटी फाइव, ये माइनस ट्वेंटी फाइव, ये प्लस ट्वेंटी फाइव, तो इनकी तो के कट गया, जीरो आ जाएगा, ये प्लस का चौबीस, ये प्लस का पच्चीस, तो कितना आ जाएगा forty nine, forty nine y, ठीक है। अब देखो सत्ताईस है, ये कितना है Ninety three into twenty five तो अब देखो इसको सत्ताईस plus ninety three into twenty five कर लो। देखो किसी से कट रहा है क्या? सात से कट रहा हो कुछ? तो सात से नहीं कट रहा। देखो कुछ कट रहा है क्या? हाँ फोर्टी नाइन से तो नहीं जा रहा कुछ फिलहाल, तो मतलब मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। देखो ninety three into twenty five करते हैं, देखो पच्चीस से कितना होता है, पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव, तो पाँच ऐसे सात कैरी, पच्चीस इंटू नाइन होता है two twenty five, two twenty five और प्लस सेवन तो टू थर्टी टू। देखो two twenty five plus seven तो सात पाँच बारह और दो एक तीन दो, टू थर्टी टू आ गया, two thirty two plus twenty seven, twenty seven इसमें ऐड कर दो तो तीस ऐड करोगे तो कितना आएगा, चलो ऐसे ही कर लो, सात दो नौ, तीन दो पाँच, अच्छा ये, ये फाइव बी एस में, ये फाइव बी एस में याद रखना, ये वाला फाइव, ठीक है। तो सात पाँच बारह, दो दो चार एक पाँच, तीन और दो। अब देखो फोर्टी नाइन से कट हो रहा है क्या, आप कहोगे फाइव से करता हूँ तो फाइव फोर ट्वेंटी, बट ये नाइन है बहुत बड़ा, चार चौवालीस, तो फोर से करता हूँ, फोर नाइन से थर्टी सिक्स, फोर टू एट, आठ तीन, फोर फोर सिक्सटीन, सोलह तीन उन्नीस, ठीक है, पाँच, तो ये कितना आएगा, ये आएगा आपका पंद्रह छः गया नौ, बारह में से नौ गया तीन, ये आएगा दो। अब एट नाइन से सेवेंटी टू, आठ सात और बत्तीस सात उनतालीस, तो मतलब ये है, ये आ जा रहा है फोर्टी एट से, ठीक है। तो एक्स की वाई की वैल्यू कितनी हो गई, फोर्टी एट, ठीक है। काफ़ी लंबा क्वेश्चन था। अब वाई की वैल्यू निकल गई फोर्टी एट, तो एक्स की भी निकल जाएगी, ठीक है। अब देखो उनके रेशियोज पूछे हैं तो फोर्टी एट एक ही मारा इसमें है। और मैं आपको बता दूं कि ये वाला क्वेश्चन जो है ना, ये हो जाता है इससे भी, किससे, ऑप्शन से। कैसे, देखो इन दो ये रेशियोज ही तो पूछे हैं, ठीक है। अब इनको ऐड करके देख लो, अगर 93 से जा रहा है तो मतलब वही आंसर है। देखो 21 प्लस 22 कितना होता है, इसको पेन चेंज करते हैं। देखो 21 प्लस 22 कितना होगा, आपका हो गया दो एक तीन, दो एक तीन, थर्टी थ्री, फोर्टी थ्री, ठीक है। अब 43 की टेबल में 93 जाता है क्या, आपके हो गए टू टाइम होता है छः आठ, तो मतलब ये तो नहीं जा रहा, तो मतलब ऑप्शन ए गलत हो गया। अब फोर्टी टू फिफ्टी सेवन कितने हो गए, आपके हो गए seventy, eighty seven, eighty seven से नहीं जाएगा। अब देखो आठ पाँच तेरह, चार चार आठ एक नौ, नाइन्टी थ्री टाइम्स जा रहा है, नाइन्टी थ्री, तो उसका मतलब क्या है, ये ऑप्शन हो सकता था सीधे, ठीक है। बट हमको तरीका भी आना चाहिए, तो तरीका मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो इसका आंसर कितना है, आंसर है इसका फोर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the speed of the rickshaw, car, scooter are in the ratio three ratio five ratio six, what is the ratio of the time taken by each of them for the same distance. आपको पता है ना speed जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टाइम के, ठीक है। अब जब भी डिस्टेंस हमको दे रखा है कांस्टेंट, ये सारी चीज़ें मैं ये जब पढ़ाऊंगा ना तो बताऊंगा डिटेल में, तो हम इनको सीधे कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। अब डिस्टेंस से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा ना, ठीक है, क्योंकि वो कांस्टेंट है। तो इसका मतलब क्या है, जो स्पीड्स के ratio दे रखे ना, तीन ratio पाँच ratio छः, इसके उल्टा रेशियो किसका होगा, टाइम का, तो कितना आएगा, एक one by three, one by five और वन बाई सिक्स, ठीक है। अब देखो अगर इसका हम एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह या तीस, आप क्या होगे तीस, देखो थ्री थर्टी इसका एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ जाएगा टेन, अब सिक्स इंटू फाइव, तो इसका आंसर क्या हो गया, दस छः पाँच, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। उल्टे क्यों करें, क्योंकि ये speed से उल्टे होते हैं ना टाइम, ठीक है। अब देखो question number nine, Nehru ji had N chocolates, ठीक है, he distributed them among four childrens in the ratio one ratio two, one ratio three, one ratio five and one ratio eight, ठीक है। He gave each one a complete chocolate, सबको कंप्लीट चॉकलेट दी है, तोड़ तोड़ के नहीं। The minimum number of the chocolate that he had, देखो अब उसने, इन्होंने क्या पूछा है कि मिनिमम चॉकलेट उनके पास क्या रही होंगी। तो देखो सबसे पहले जब भी फ्रैक्शंस में हो ना रेशियो, तो उनको आप होल नंबर बनाओ, ठीक है। अब इसका तरीका क्या है कि इन जो न्यूमरेटर होते हैं ना, इन सब का एलसीएम ले लो, ठीक है। देखो पाँच और तीन का एलसीएम तो पंद्रह ही आएगा, और दो और आठ का एलसीएम आठ ही आएगा, तो फिफ्टीन इंटू एट कितना होता है, एक सौ बीस, एक सौ बीस इसका एलसीएम आ गया। अब टू से अगर मैं sixty divide one twenty divide करूँगा तो बताओ कितना आएगा, आप क्या होगे, सिक्सटी आएगा, तो आ जाएगा सिक्सटी, ठीक है। अब वन ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करूँगा तो कितना आएगा, आपका होगा फोर्टी आ जाएगा, ठीक है। अब वन ट्वेंटी को मैं फाइव से डिवाइड करूँगा तो आपका होगा ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब वन ट्वेंटी को एट से डिवाइड करूँगा तो आपका होगा ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व आएगा, फिफ्टीन आएगा, ठीक है, इतना बड़ा है तो मतलब इनका सब मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। तो कितना आएगा, sixty plus forty plus twenty four plus fifteen, ठीक है। अब कितना आ गया, देखो ये हो गया सौ, ठीक है। अब ये कितना हो गया आपका होगा थर्टी नाइन, ठीक है। ये कितना आ गया वन थर्टी नाइन। तो मिनिमम चॉकलेट्स जो होंगी उनके रेशियो का सम वन थर्टी नाइन होगा, मैक्सिमम तो कितना हो सकता है, इन्फिनिटी से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। अब जो भी ऑप्शन है हमारे पास में उसके हिसाब से देख लेंगे। देखो अगर, अगर एक रेशियो की वैल्यू एक होती तो आंसर इसका होता है वन थर्टी नाइन, ठीक है। बट ऑप्शन नंबर टेन है, the ratio of the working efficiency of A and B is five ratio three, ठीक है, फाइव रेशियो थ्री है। आगे बोलता है and the ratio of the efficiency of B and C is five ratio eight, ठीक है। Then who is the most efficient. मैंने कहा जब भी खाली स्पेस आ जाते हैं तो एडजेसेंट वाले से भर दो, ठीक है। अब देखो कितना आ जाएगा, अब इसमें फाइव है, इसमें नहीं है तो डिवाइड नहीं होगा, इसमें तीन नहीं है, ठीक है। तो कितना आएगा ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन और आठ दिया चौबीस। अब सबसे ज़्यादा एफिशिएंट कौन होगा, देखो हम एफिशिएंसी का रेशियो निकाल लें ना, तो जो सबसे ज़्यादा एफिशिएंट होगा वही उसी की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी। तो सबसे ज़्यादा किसकी है, ए की, तो efficiency of A is most, उसके बाद किसकी एफिशिएंसी ऑफ सी और उसके बाद एफिशिएंसी ऑफ बी, ठीक है। अब अगर मैं पूछूं who will take, who will Take maximum time to complete the work. तो आप क्या क्या होगा, जिसकी एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा है, देखो एफिशिएंसी का फॉर्मूला पता है ना, efficiency into time equals to work होता है। तो इससे क्या है, अगर वर्क को मैं कांस्टेंट मान लेता हूँ तो efficiency is inversely proportional to time, ठीक है, ये हो गया ना। तो जितना ज़्यादा एफिशिएंसी होगी उतने कम दिन लेगा। तो इसका मतलब क्या है, जो इसका जो टाइम का ratio है ना वो उल्टा हो जाएगा। क्या, time taken by B is maximum, then time taken by, uh, C, then time taken by A, ठीक है। ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो ये अलग से क्वेश्चन है और इसका आंसर है ये आंसर, ठीक, आंसर। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The salaries of A B C are in the ratio two ratio three ratio and five, ठीक है, ये इनकी सैलरीज का ratio है। If the if the increment of fifteen percent, ten percent and twenty percent are allowed respectively in their salaries, then what will be the new ratio of their salaries? देखो अब इनकी सैलरीज का ratio दे रखा है A ratio B ratio C, कितना दे रखा है दो ratio तीन ratio पाँच, ठीक है। अब बोल रहा है कि दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट का इंक्रीमेंट दिया है, ठीक। अब दो का पंद्रह परसेंट कितना होगा, इंक्रीमेंट है तो ये हो जाएगा एक सौ पंद्रह, ठीक है। अब देखो पंद्रह की वैल्यू कितनी होती है, थ्री बाई बताओ ट्वेंटी, ठीक है। अगर पहले बीस रही होगी तो अब कितनी हो जाएगी, तीस, तेईस, ठीक है। या तो आप ऐसे कर लो, दोनों तरीके से करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखो तीन है और इसको कितना इंक्रीमेंट दिया है, आ, दस परसेंट का, तो कितना आ जाएगा एक सौ दस बाई डबल ज़ीरो, ठीक। और सी को कितना इंक्रीमेंट दिया है, आप क्या हो गए बीस परसेंट का, ठीक है। तो फाइव इंटू एक सौ बीस बाई हंड्रेड, ठीक है। अब यही पूछा है ना रेशियोज ऑफ न्यू सैलरीज, तो यही तो है इनकी न्यू सैलरीज। देखो ज़ीरो ये तो सभी कट जाएगा सब में, क्योंकि सब में कॉमन है। अब दो एक सौ पंद्रह, तीन एक सौ दस और पाँच एक सौ बीस, इनको मैं एक बार अलग लिख लेता हूँ। दो एक सौ पंद्रह, तीन इंटू एक सौ दस और पाँच इंटू एक सौ बीस, ठीक है। ये आप अपने नए ratio हैं। अब देखो फाइव से कट करो, फाइव बन जा, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब दो से कुछ जा रहा है क्या, आपका टू वन ज़ा two into eleven, two into sixty. अब देखो कुछ और जा रहा है क्या, यहाँ तेईस है, प्राइम नंबर है, तो अब यहाँ तो कुछ है नहीं, तो इसका मतलब क्या है twenty three ratio thirty three ratio sixty. तो इनकी जो न्यू सैलरीज है उसका ratio कितना हो गया, तेईस तैंतीस साठ। देखो इसमें कोई ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी है इसमें, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। तो ये क्या हो गया इसका आंसर, ठीक है। अब जो मैंने आपसे कहा था ना कि आ, वो वाला तरीका है उससे करोगे तो वो ये थोड़ा लंबा बैठेगा, देखो करके दिखाता हूँ।
देखो ये वाला क्वेश्चन है ना जो दूसरे तरीके से कर रहे हैं, ये ऊपर करता हूँ। देखो इनिशियली रेशियो कितना दे रखा है, दो रेशियो तीन रेशियो पाँच, ठीक है। अब बी की सैलरी कितने परसेंट हाइक करी है, ए की दस परसेंट, पंद्रह परसेंट। देखो पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितनी होती है आपको पता होगा, आपने मेरी कन्वर्जन वाली टेबल देखी होगी कितनी, थ्री बाई ट्वेंटी, ठीक है, थ्री बाई ट्वेंटी। तो इनिशियल वैल्यू उसकी रही होगी बीस और जो नई वैल्यू है वो रही होगी तीस, तेईस, ठीक है। अब बट ये दो है तो इसको पूरी को दस से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो जाएगा, बीस, तीस और ये पचास, ठीक है। तो अब नया मिक्सचर कितना हो जाएगा, तेईस। मिक्सचर कह रहा हूँ, नई सेल इनकम कितनी होगी, तेईस। अब देखो अब जो बी की सैलरी है वो दस परसेंट बढ़ी है, ठीक है। और दस परसेंट का मतलब क्या होता है, वन बाई टेन। अगर पहले दस थी तो अब कितनी होगी, ग्यारह, ठीक है। अब इसमें है तीस, मतलब ये इंटू थ्री है तो यहाँ भी इंटू थ्री कर दो तो कितना आ जाएगा, तैंतीस, ठीक है। अब देखो अगली कौन सी बढ़ी है, सी की पचास बीस परसेंट, तो बीस परसेंट कितनी होगी, वन बाई फाइव। तो मतलब पहले पाँच थी तो अब होगी छः, अभी पचास है तो इंटू टेन करना पड़ा यहाँ पे, तो इसलिए इंटू टेन यहाँ भी करेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ, ठीक है। अब नई सैलरीज का रेशियो कितना हो गया, तेईस, तैंतीस, साठ। कराया बड़ा है। अच्छा ये आपको अगर समझ में ना आया तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये वैसे मैं बहुत ज़्यादा टाइम रिपीट कर चुका हूँ। कोई भी परसेंटेज की वैल्यू से टेन परसेंट है, ठीक है, उसको लिख सकते हैं वन बाई टेन, ठीक है। अब जो नीचे वाला आता है ना वो होता है कंपेयर्ड, जिससे हम कंपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। और ऊपर वाला क्या होता है, ये होता है चेंज, चेंज, ठीक है। प्लस अगर पॉजिटिव होगा चेंज तो प्लस, निगेटिव होगा तो माइनस, बढ़ेगा तो प्लस और घटेगा तो माइनस, ठीक है। अब देखो जैसे इसने बोला था कि इसमें दस परसेंट की सैलरी बढ़ रही है बी की, ठीक है, तो इसकी इनिशियल वैल्यू कितनी है, तीस है, ठीक है। तो इनिशियल तीस है, मतलब हम किससे कंपेयर कर रहे हैं, तीस से कंपेयर कर रहे हैं। कंपेयर किससे करा हमने, तीस से, तो मतलब ये है ना नीचे वाला कंपेयर, तो मतलब दस की वैल्यू हमने कितनी कह दी, तीस है, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, तीन हो गई, ठीक। अब देखो उसने कहा कि दस परसेंट बढ़ी है, तो पहले अगर दस थी तो चेंज कितना चेंज हुआ है ना पॉजिटिव का, तो मतलब क्या है ऊपर वाली जो वैल्यू है वो नीचे वाली में ऐड हो जाएगी, दस प्लस वन ग्यारह, ग्यारह आ गया। अब देखो एक यूनिट की वैल्यू तीन है तो ग्यारह कितनी होगी आपका, होगा तैंतीस, तो तैंतीस ही लिखा है, ठीक है। तो ये अप्रोच टू थी। अब करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। एक्चुअली ये क्वेश्चन मेरे को आपको दोबारा समझाने पड़ेंगे, मैंने रिकॉर्डिंग ऑन करना पता नहीं करी थी कि भूल गया था या बंद हो गई थी, तो ये मैं सब इरेज कर देता हूँ और फिर से समझाता हूँ, ठीक है। काफ़ी सारे क्वेश्चन की रिकॉर्डिंग देखो क्वेश्चन है अपना, in the train, in the express train the passenger travelling in AC sleeper class, first class and the sleeper class are in the ratio of one ratio two ratio and seven, ठीक है, and the rate of the each class are five ratio four ratio two, ठीक है। If the total income from this train is 54,000 then find the income from the AC class, AC sleeper class, ठीक है। अब आपको पता होगा ना कि मैंने एक डीआई करवाई थी mains की, ठीक है, लॉजिकल डीआई थी और बहुत ही शानदार थी, आप भी देखोगे तो आपका भी मन खुश हो जाएगा, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको रेवेन्यू को, का फॉर्मूला बताया था। रेवेन्यू का फॉर्मूला क्या होता है वैसे तो कई बार बता चुका हूँ, बट उस ये डीआई का होता है क्योंकि मुझे याद आ गया उसका। रेवेन्यू होता है नंबर ऑफ यूनिट्स, ठीक है, इनटू कॉस्ट पर यूनिट, ठीक है, पर यूनिट। अब देखो अगर आप ट्रेन में दो लोग जा रहे हो तो दो लोगों का किराया लगेगा, चार लोग जा रहे हो तो चार लोगों का किराया लगेगा, आप जनरल में जा रहे हो तो जनरल का किराया लगेगा, एसी में जा रहे हो तो एसी का किराया लगेगा, स्लीपर में जा रहे हो तो स्लीपर का किराया लगेगा, ठीक है। अलग-अलग क्लास का अलग-अलग किराया होता है और नंबर ऑफ पैसेंजर्स जितने होंगे उतना तो किराया लगेगा लगेगा, ठीक है। अब देखो उसने क्या बोला कि जो, आ, ratio है ना एसी का, फर्स्ट क्लास का और किसका स्लीपर क्लास का, वो कितना दे रखा है one ratio two ratio seven, किसका दे रखा है, ये दे रखा है पैसेंजर्स का। और जो, आ, वो है चार्जेस पर टिकट या पर क्लास, वो है पाँच रेशियो चार रेशियो दो, ठीक है। क्या है ये है चार्जेस। अब रेवेन्यू निकालने के लिए हमने ऊपर मल्टीप्लाई किया था ना, देखो number of units into cost per unit. अब देखो ये हो गया नंबर ऑफ यूनिट्स, ये हो गया कॉस्ट पर यूनिट्स, तो कितना हो गया फाइव, ये कितना हो गया फोर टू ज़ा एट, ये कितना हो गया सात दूनी चौदह, ठीक है। अब उसने क्वेश्चन बोला है कि टोटल इनकम, टोटल इनकम कितनी चौवन हज़ार है, तो अगर हमें भी टोटल इनकम निकालनी है तो इनको ऐड करना पड़ेगा। तो देखो आठ पाँच कितना होता है तेरह, तेरह और चौदह होता है सत्ताईस, और सत्ताईस की वैल्यू में कितनी देर की है चौवन हज़ार, एक दो तीन, सत्ताईस वन सत्ताईस टू, एक दो तीन, तो मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई आपका हो गया दो हज़ार, ठीक है, एक यूनिट की दो हज़ार। उसने क्या पूछा है find the income from the AC sleeper class, AC ये है और इनकम कितनी है पाँच, तो इसका आंसर कितना हो गया एक यूनिट का दो हज़ार है तो पाँच यूनिट का कितना होगा आपका हो गया आंसर हो जाएगा इसका दस हज़ार, दस के, ठीक। और आंसर ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है सी, ठीक है, सी।
ऑप्शन सी। देखो मैं ऑप्शन इसलिए मार्क नहीं कर रहा क्योंकि कुछ लोग पीडीएफ से ही practice करते हैं और वो चाहते हैं कि हमको सॉल्यूशन आंसर ना दिखे, ठीक है, इसीलिए। अब ये वाला क्वेश्चन ये ऊपर ही हमने देख लिया था, रिपीट है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन तीसरा क्या है, the average age of the three boys is twenty five years and they ages are in the proportion तीन रेशियो पाँच रेशियो सात, ठीक है। The age of the youngest boy is, हमसे यंगेस्ट बॉय की एज पूछी है, तो देखो तीन बॉय हैं तो एवरेज दे रखा है ना, एवरेज, ठीक है, पच्चीस दे रखा है हमें, ठीक। अब उसने रेशियो कितना दे रखा है, तीन रेशियो पाँच रेशियो सात, ठीक है। इनका टोटल सम कितना हो गया आपके, हो गए पाँच तीन आठ, आठ सात पंद्रह, ये हो गया इनका सम एजिस का। अब देखो एवरेज का आपको फॉर्मूला पता है ना, क्या होता है, sum of all observations upon number of observations. तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है, तीन, और एवरेज कितना है पच्चीस, तो ये कितना आ जाएगा पच्चीस इंटू तीन, पच्चीस पंजे कितना होता है पिछहत्तर, ठीक है, पच्चीस तिया भी पिछहत्तर होता है ना, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई आपका हो गया पाँच, ठीक है। अब यंगेस्ट बॉय की उतारनी, यंगेस्ट कौन है, तीन वाला, और तीन किसकी है, एक पहले की, तो अगर एक यूनिट की वैल्यू पाँच है तो तीन की कितनी होगी आपका हो गया पंद्रह, तो इसका आंसर कितना है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है the ratio of the number of the students studying arts commerce and science is three ratio five ratio eight, ठीक है। फिर आगे बोलता है what is the new ratio of the number of the students studying arts commerce and science respectively if there is an increase of 20%, 40% and 25% in the number of the students studying arts commerce and science, ठीक है, आर्ट्स कॉमर्स और साइंस में देखो उसने क्या बोला है कि जो आर्ट्स हैं, जो कॉमर्स हैं और साइंस है, इनका रेशियो कितना है तीन, पाँच और आठ, ठीक है। अब उसने क्या बोला है कि इन सब का रेशियो जो है ना वो इंक्रीज हुआ है ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट से, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि आपको जब भी तीन चार ये दिखे ना परसेंटेजेस, तो आप हमेशा एक काम करो, क्योंकि हमें इन तीनों के साथ तो खेलना ही है, तो इन तीनों का पहले एलसीएम ले लो। अब परसेंटेजेस का एलसीएम नहीं लेना, देखो ट्वेंटी परसेंट कितना होता है आपका होगा वन बाई फाइव, ठीक है, फोर्टी परसेंट कितना होता है आपका होगा टू बाई फाइव, और ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होता है वन बाई फोर। इनके न्यूमिनेटर्स का वो डिनोमिनेटर्स का आप एलसीएम ले लो, पाँच पाँच चार का डिनोमिनेटर वो कितना आएगा एलसीएम आपका होगा ट्वेंटी आएगा, ठीक है, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब इस पूरी इक्वेशन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दो, देखो कितना आएगा, सिक्सटी, सौ और एक सौ साठ। अब आप कहोगे कि हमें नहीं समझ में आया क्यों करा हमने, तो मैं आपको बताता हूँ। देखो देखो सबसे पहले जो रेशियो दे रखा है कितने रखा है, ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, आप कहोगे वन बाई फाइव, ठीक है, वन बाई फाइव। अब मैं आपको ये हर बार बताता हूँ कि नीचे वाला वो होता है जिसे हम कंपेयर कर रहे होते हैं, ऊपर वाला होता है चेंज, चाहे पॉजिटिव हो निगेटिव। अब नीचे, अब नीचे वाला क्या होता है जिसे हम कंपेयर कर रहे हैं, तो हम कंपेयर कर रहे हैं पिछले साल से। अगर पिछले साल सैलरी पाँच थी तो अब कितनी हो जाएगी, आप कहोगे पाँच प्लस एक छः, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पाँच दे रखी है, यहाँ पे तीन दे, दे रखी है, तो बताओ तीन से मल्टीप्लाई करूँ इसको कि पाँच से करूँ, तो जब जिससे भी करोगे इसको पंद्रह बना दोगे आप तो इसको भी पंद्रह बनाना पड़ेगा। इसलिए हमने क्या करा, हमने इसके एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि जैसे वन बाई ट्वेंटी में आया है पाँच, वैसे बाकी में भी तो आएगा ना, इसमें भी पाँच आएगा, इसमें चार आएगा, तो इसलिए सीधे हमने एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अगर आपको ज़रूरी नहीं कि पहले हिट हो जाए, मैं तो हज़ारों क्वेश्चन कर चुका इसलिए मुझे हिट हो गया। अगर नहीं होगा तो आप बाद में कर लेना, देखोगे ना यहाँ पे पाँच आ गया तो तब कर देना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब उसने क्या बोला कि पहले पाँच थे अब छः हो गए। अब देखो पाँच की वैल्यू दे रखी साठ, तो मतलब पाँच को साठ बढ़ाने के लिए बारह से मल्टीप्लाई किया होगा, तो हमें छः की मल्टीप्लाई बारह से करनी पड़ेगी। और बारह छंगा कितने होते हैं, आपका होगा बहत्तर, ठीक है। अब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू दे रखी है फोर्टी परसेंट, देखो अब फोर्टी परसेंट मतलब होता है टू बाई फाइव, ठीक है। अब पहले पाँच थी तो अब हुई होगी सात, ठीक है। देखो अगर पहले पाँच थी तो अब होगी सात, अब पाँच को सौ बनाया होगा तो बीस से मल्टीप्लाई क्या होगा, तो इसलिए सात को बीस से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन फोर्टी, ठीक है। अब यह एक सौ साठ और कितना दे रखा है, इसका दे रखा है पच्चीस परसेंट। अब पच्चीस परसेंट कितना होता है, वन बाई फोर। पहले अगर चार थी तो अब पाँच होगी, ठीक है। अब इस चार को एक सौ साठ बनाया है, किससे मल्टीप्लाई करोगे, चालीस से, तो इस पर पाँच की भी चालीस से मल्टीप्लाई होगी, तो कितना आ जाएगा, five into forty two hundred, ठीक है। अब उसने हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है what will be the new ratio of the students. अब यही तो है न्यू रेशियो, नई, यही तो नए स्टूडेंट्स हैं। अब रेशियो निकाल लो, कितना आएगा, बहत्तर, वन फोर्टी और दो सौ। अब देखो ये किसी नंबर से डिवाइड हो रहे हैं क्या सारे, आप कहोगे चार सौ हो रहे हैं, कैसे, eighteen into four seventy two, eighteen three ज़े ट्वेल्व और पाँच चालीस, ठीक है। और वैसे भी जब पाँच से डिवाइड करना होता है ना तो इसका क्या कर दो, समझ ही गए होगे आप, पाँच से होता है तो अब बटे चा, चार है ना, अब ये कितना फोर फाइव ज़ा हंड, फोर फाइव ट्वेंटी और ज़ीरो, अब ये और फर्दर डिवाइड नहीं होते, तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है एट्टीन, अच्छा ये एट्टीन रेशियो थर्टी फाइव है, ठीक है, ये अंडरस्टूड है, ठीक, थर्टी फाइव, तो इसका ऑप्शन नंबर हो गया आ, ए है, ठीक है, ऑप्शन सफल्ड है, तो आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ए, और जो है अट्ठारह पैंतीस पचास, ठीक। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The income of two company A and B are in the ratio five ratio eight. Had the income of company A been more by twenty five lakh, the ratio of the income would have been five ratio four, ठीक है। What is the income of the company B, ठीक है। अब देखो ये हमने ऊपर दूध पानी वाला क्वेश्चन किया था ना, ये वैसा ही है, बस कंपनी का नाम बदल दिया उसमें। अब देखो उसने क्या कहा कि ए और बी है, ठीक है, ए और बी है, अब इनकी इनकम का ratio कितना है, पाँच ratio आठ, ठीक। अब उसने बोला कि had had the income of A be more by twenty five lakh, ठीक है, the ratio of the income would be five ratio four, ठीक है, फाइव ratio four. अब उसने केवल ए की सैलरी बढ़ाई है, बी की सैलरी तो नहीं बढ़ाई। अब बी की सैलरी नहीं बढ़ाई तो बी का ratio भी सेम होना चाहिए था। तो एक काम करो, ये आठ है तो इसको भी आठ से मल्टी वो कर दो, बना दो। अब इसको अगर दो से डिवाइड करोगे तो इसे टू पॉइंट फाइव हो जाएगा ना, तो हम फ्रैक्शन में से तो हम निकालते हैं, फ्रैक्शन में पहुँचाते नहीं है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दस, ये हो जाएगा आठ, ठीक है। अब देखो बी की पहले भी आठ थी, अब भी आठ है, अब ए की चेंज हो गई ना, पहले पाँच थी अब दस थी, तो डिफरेंस कितना आया पाँच का। और हमें दे कितना रखा है डिफरेंस, कितने ज़्यादा दे रखी है पच्चीस, पच्चीस, तो एक की यूनिट कितनी आ गई आपका पाँच, पाँच। अब मैं इन क्वेश्चन में हमेशा कहता हूँ कि ध्यान से पढ़ना कि इनिशियल पूछा है, कि एडिशन पूछा है, कि न्यू पूछा है। अब देखो उसने क्या पूछा है, what is the income of company B. चलो इसने तो बी का पूछा है और बी की तो सेम है। अब एक यूनिट की वैल्यू पाँच है, ठीक है, तो आठ यूनिट कितनी होगी आपका होगा चालीस, एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो इसका आंसर कितना आ गया चालीस, जो है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number seventeen, the ratio of the number of the students appearing for the exam in year 1998 in state B and C are five ratio six. मेरे ख्याल से इसमें ए बी एंड सी होगा, ठीक है, अच्छी सही कर देता हूँ इसको, ए बी एंड सी, ठीक है, are five three ratio five ratio six, ठीक है। Next year if the number of the students in these states increases by twenty percent, ten percent, twenty percent respectively, the ratio in state A and C would be one ratio two, ठीक है। अब उसने ए और सी का ratio दे दिया one ratio two, then what was the number of the students who appeared for the examination in state A in 1998, ठीक है।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन में ना उससे हमसे पूछा है what was the number of the students who appeared for examination. देखो उसने रियल डाटा पूछा है हमसे, ठीक है, अब रियल डेटा पूछा है बट रियल वैल्यू कोई दी नहीं है, तो इसका सीधा सीधा आंसर क्या हो जाएगा, डेटा इनएडिक्वेट, डेटा इनएडिक्वेट, ठीक है, क्योंकि देखो सारी वैल्यू उसने हमें यहाँ भी रेशियो दिया है, यहाँ पर रेशियो का परसेंटेज दिया है, ठीक है, यहाँ रेशियो दिया है, कोई भी हमने उसको, उसने कोई भी हमें कोई भी रियल वैल्यू दे रखी है, अगर रियल वैल्यू नहीं है तो रियल वैल्यू पूछेगा भी क्यों, ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, डेटा इनएडिक्वेट, ठीक है। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है a man spends one eight one zero for buying bedsheets at two hundred each, ठीक है, एक बेडशीट खरीदने, खरीदने पे दो सौ रुपये लगते हैं और टोटल रुपये उसने खर्च करे अट्ठारह सौ दस, एंड पिलोज एट सेवेंटी ईच, ठीक है, बेडशीट और पिलो खरीदने में अट्ठारह सौ दस रुपये लगे, ठीक है। What will be the ratio of the bedsheet to pillows when the maximum number of bedsheets are bought, ठीक है। अब देखो ये क्या है, मैक्सिमम मिनिमा का नाम सुना है ना आपने, नाम सुन के थर थर कांपते होगे, ये उसी का ना क्वेश्चन है, मैक्सिमम मिनिमा, ठीक है। अब वो बोलता है अट्ठारह सौ दस रुपये की उसने बेडशीट और पिलो खरीदी है, ठीक है, और वो बोलता है कि रेशियो क्या होगा नंबर ऑफ बेडशीट्स और पिलो का अगर उसने बेडशीट मैक्सिमम खरीदी है। देखो सीधी सी बात है, अट्ठारह सौ दस है, ठीक है, लेट बेडशीट भी बी, बी से डोनेट करता हूँ, बी इंटू कितना, एक है ना, एक बेडशीट दो सौ रुपये की है, प्लस, ठीक है, plus P for pillow into सत्तर, ठीक है, यही तो है। अब देखो जो जो कॉमन होगा ना वो हम उड़ा देंगे, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब देखो कुछ और है, आप कहोगे कुछ भी नहीं है, तो इसका क्या आ गया, one eight one equals to twenty B plus seven P, ठीक है। अब उसने क्वेश्चन में बोला है कि बेडशीट मैक्सिमम लेनी है, देखो मैक्सिमम नंबर ऑफ बेडशीट, तो इसका मतलब क्या है, हमें बी की वैल्यू मैक्सिमम करनी है, ठीक है, और पी की वैल्यू मिनिमम करनी है, ठीक। अगर देखो अगर मैं P equals to, pillow equals to one रखता हूँ तो ये आ जाएगा सात, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन पी की वैल्यू हो जाएगी सेवन, ठीक। अब one eighty one minus seven करता हूँ तो ग्यारह से सात गया चार, अभी जो भी नंबर चार पे आएगा यूनिट डिजिट पे वो बीस से तो डिवाइड होगा नहीं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अब मेरे को पी की दूसरी वैल्यू रखने की, पी इक्वल्स टू टू, ठीक है। अब कितना आ जाएगा, सेवन पी की वैल्यू कितनी आएगी, आपका होगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ठीक है। अब वन एट्टी वन में से फोर्टीन माइनस कर दो तो आप क्या हो गए, one eighty one minus fourteen, ग्यारह, ग्यारह में से चार गया सात, आपका कि फिर से वो नहीं आ रहा यूनिट डिजिट पे आ, ज़ीरो, तो मतलब ये नहीं होगा सॉल्व, ठीक है। अब देखो आप एक बात जो बताना चाह रहा हूँ वो समझ सको, देखो ये वन एट्टी वन है, ठीक है, ये है ट्वेंटी बी, ठीक है, ये लिखा है सेवन पिलो, ठीक है। अब हमें एक ऐसी वैल्यू चाहिए किसकी, इसकी। देखो one eighty one minus seven P equals to twenty B है ना, आप कहोगे बिल्कुल सही बात। अब हमें एक ऐसी वैल्यू चाहिए जो पूरे ट्वेंटी से डिवाइड हो जाए, ठीक है। तो ठीक है, अब ट्वेंटी से कौन सी वैल्यू डिवाइड होगी, या तो बीस हो जाए, ठीक है, ये चालीस हो जाए, साठ हो जाए, अस्सी हो जाए। इसका मतलब क्या है, ज़ीरो यूनिट डिजिट तो ज़ीरो आए आए, उसके साथ साथ में जो टेंथ डिजिट है ना, यहाँ भी इवन आ जाए, ठीक है। तो हमें ऐसी चाहिए। अब देखो अगर मैं सात में एक रखता हूँ तो सात है, तो ज़ीरो तो आएगा नहीं, दो रखता हूँ तो चौदह आएगा, सात दूनी चौदह, अब ग्यारह से चार गया तो सात, ये भी नहीं आएगा, ठीक है। अब सात क्या रखता हूँ इक्कीस, तो देखो अब मुझे थोड़ी सी उम्मीद दिखी है कि एक सौ अस्सी में से एक सौ इक्कीस घटाऊंगा मैं, एक सौ इक्यासी में से इक्कीस घटाऊंगा तो आ जाएगा एक सौ साठ, ठीक। अब देखो ज़ीरो से ज़ीरो गया और टू से एट गया, कितना आ गया बी की वैल्यू, आपका हो गया आठ। तो इसका मतलब क्या है कि आठ बेडशीट खरीदी उसने, ठीक है, आठ बेडशीट खरीदी और पिल्ले कितने कितने खरीदे, आप कहोगे तीन, तो सात तिया इक्कीस, ठीक है। तो अब रेशियो पूछा रहा उसने, तो रेशियो हो गया एट रेशियो थ्री, तो इसका आंसर कितना हो गया एट रेशियो थ्री, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप समझ गए ना मैक्सिमम मिनिमा का। देखो जब भी वो जिसको मैक्सिमम करने बोलते हैं हमें उसको मैक्सिमम करना है। अब एक को मैक्सिमम करेंगे तो दूसरे को मिनिमम करना पड़ेगा, तो उसको मिनिमम करना है, ठीक। तो अब देखो अगला question, the income of two companies A and company B are in the ratio five ratio eight, ठीक है। अब दो कंपनी दे रखी है और इनकी इनकम दे रखी है। Had the income of company has been twenty, ये रिपीट क्वेश्चन है, रिपीट, ये रिपीट कैसे हो गए क्वेश्चंस, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन रिपीट आ गया। ये क्वेश्चन है the ratio of the male and the female in a city is seven ratio eight, ठीक है। एक, एक सिटी है उसमें मेल और फीमेल का ratio seven ratio eight है। आगे बोलता है and the percent of the children among males and females is twenty five percent and twenty percent respectively. If the number of the adult female in the city is one lakh fifty six thousand eight hundred, what is the total population. आप समझ गए ना, पहले उसने मेल और फीमेल का हमको क्या दिया रेशियो, ठीक है। फिर उसके बाद बोलता है कि जो परसेंटेज है ना चिल्ड्रंस की, वो मेल्स में पच्चीस परसेंट है और फीमेल्स में बीस परसेंट है। मतलब चिल्ड्रन जो होंगे सात परसेंट का बीस पच्चीस परसेंट होंगे और आठ परसेंट, और जो फीमेल चाइल्ड होगा होंगे वो होंगे बीस परसेंट किसके, आठ के, ठीक है। अब जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में था तो मैंने आपसे कहा था कि इन दोनों के रेशियो ले लो, तो देखो पच्चीस परसेंट कितना होता है, एक बटे one by five, one by four होता है, ठीक है। और दूसरा होता है ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट कितना होता है वन बाई फाइव, तो दोनों के डिनोमिनेटर कितने हैं फाइव और फोर, तो इनका एलसीएम कितना आ गया आप कहोगे बीस, एलसीएम है बीस, तो एक काम करो इस पूरे रेशियो को बीस से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आएगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन फोर्टी, और सिक्स एट सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स इंटू ट्वेंटी आ गया वन सिक्सटी, ठीक है। अब ये कितना पॉपुलेशन है टोटल है, ठीक है। अब अगर हमें चाइल्ड चाहिए तो उसने बोला कि पच्चीस परसेंट ऑफ मेल्स और ट्वेंटी परसेंट ऑफ फीमेल्स। अब देखो अगर ये टोटल चार मतलब इनिशियली चार थी, अब उसने ये नहीं बोला कि बढ़ेगी कम हुई है, उसने कहा कि इतने हैं, तो मतलब क्या है, एक सौ चालीस का पच्चीस परसेंट कितना होगा बताओ, डिवाइड कर दो चार से, कितना होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। देखो पच्चीस चौका एक सौ कैसे पता चला, देखो पच्चीस दूनी सत्तर, सत्तर दूनी एक सौ चालीस। अब देखो ये कितना है, इसका कितना है, इसका बीस परसेंट है, मतलब वन बाई फाइव है। अब देखो ये कितना है क्या, बत्तीस। आपको इतनी जल्दी कैसे करा, जब भी डिवाइड करना हो ना तो शुरू, शुरू के दो को दुगना कर दो, ठीक है। क्या क्यों, देखो फाइव को हम लिख सकते हैं टेन बाई टू, ठीक है। फाइव से हम डिवाइड कर रहे हैं ना, तो फाइव से जब हम डिवाइड कर रहे हैं तो, तो वन सिक्सटी आ गया, ये आ गया फाइव, इसको हम लिख सकते हैं टेन बाई टू, ठीक है। अब ज़ीरो से ज़ीरो ख़त्म, सोलह दूनी कितना हुआ बत्तीस, तो बत्तीस लिख दिया। तो इसका मतलब क्या होगा, टोटल पॉपुलेशन एक सौ चालीस है मेल्स की, एक सौ साठ फीमेल्स की है, तो जिसमें से मेल चाइल्ड पैंतीस है, फीमेल चाइल्ड बत्तीस है, ठीक है। अब एडल्ट फीमेल कितने हो गए, एडल्ट्स कितने हो गए, मेल में से मेल निकलेंगे, फीमेल में से फीमेल। एक सौ चालीस में से पैंतीस गया एक सौ पाँच, ठीक है। अब एक सौ साठ में से बत्तीस गया, आप कहोगे एक सौ साठ में से चालीस घटाऊंगा तो एक सौ बीस बचेगा। चलो तीस घटाते हैं, एक सौ चालीस, एक सौ साठ में से तीस घटाऊंगा, माइनस करूंगा तो बचेगा एक सौ तीस। अब हमें दो और घटाना है तो एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस आ गया, ठीक। अब उसने क्या बोला था कि जो फीमेल है ना, फीमेल एडल्ट फीमेल, उसकी कितनी दे रखी है, एक लाख छप्पन हज़ार आठ सौ। तो फीमेल की दे रखी है ना इसकी एक लाख छप्पन हज़ार आठ सौ। तो देखो वन ट्वेंटी एट की वैल्यू दे रखी है हमें एक लाख छप्पन हज़ार आठ सौ। अब देखो ये नंबर दिया है तो मेल फीमेल जो होते हैं, बच्चे जो होते हैं वो होल नंबर ही होते हैं, तो इसका मतलब ये कि पक्का नंबर किसी डिवाइड हो रहा होगा। तो देखो वन फिफ्टी सिक्स कर लेते हैं, वन जाएगा वन ट्वेंटी एट, सोलह में से आठ गया आठ, चार में से दो गया दो, ठीक है। अब भैया आठ। अब देखो ऐसा कोई नंबर है जिसके टेबल में आठ आता हो तो आप कहोगे दो से कर ले, क्योंकि छोटा ही नंबर है। तो देखो आठ आठ सोलह आ जाएगा, दो दो चार आ जाएगा पाँच, एक एक दो, ये है टू फिफ्टी सिक्स। तो ये आ गया दो, ये आएगा टू फिफ्टी सिक्स माइनस करो टू एट्टी एट में से, तो आप कहोगे आठ में से छः गया दो, आठ में से पाँच गया तीन, ठीक है। अब इस जीरो को यहाँ लिया, ठीक है। अब फिर से टू लिख दो यहाँ पे, तो कितना आ जाएगा वन टू फिफ्टी सिक्स, दस में से छः गया चार और ग्यारह से पाँच गया छः, ठीक है। अब फिर ज़ीरो लिख दो। अब देखो एट फाइव से फोर्टी होता है ना, ठीक है। अब देखो फाइव एट ज़ा फोर्टी, ज़ीरो, फाइव टू ज़ा टेन, दस चार चौदह, पाँच और एक छः, तो मतलब कितना आ गया, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई बारह पच्चीस, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू है अपनी बारह पच्चीस, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में उसने क्या पूछा हमसे, क्वेश्चन में उसने पूछा है what is the total population. अब देखो टोटल पॉपुलेशन कितनी है हमारी, एक सौ चालीस और एक सौ साठ, तो इससे मत कर देना, इसका तो खेल हमने शुरू में ख़त्म कर दिया एलसीएम से मल्टीप्लाई करके। कितनी है एक सौ चालीस और एक सौ साठ, आपका तीन सौ, ठीक है। अब मैं आपसे कहूँगा अगर एक यूनिट की अगर एक यूनिट की बारह सौ बारह पच्चीस है तो, ती, तो तीन सौ यूनिट कितनी होगी? अब अगर तीन सौ से मल्टीप्लाई कर दे, ठीक है। अब तीन से मल्टीप्लाई करना कोई बड़ी बात तो नहीं है। अब देखो सबसे पहले तो ऑप्शन देख लो, जिसमें फाइव होगा वही है इसका आंसर। अब दो में है तो फिर कर लो। अब देखो पच्चीस तिया पचहत्तर, बारह तिया छत्तीस, three six seven five double zero, कौन सा है? Three six seven five double zero. इसका आंसर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आंसर है इसका ये ऑप्शन नंबर बी, ठीक। अब इसको हम कर देते हैं हाईलाइट, ठीक। अब देखते हैं अगला question, question number twenty one. The number of the students speaking English and Hindi are in the ratio four ratio five, ठीक है। If the number of the students speaking English increase by thirty five percent and that speaking Hindi increase by twenty percent, what would be the new respective ratio. ऐसा क्वेश्चन हम कर चुके हैं काफ़ी, तो ये आपका होमवर्क है, ठीक है। अगर ना हो आप हो पाए आपसे तो आप हमें बता देना, हम सॉल्व करवा देंगे, और जो भी आंसर होगा वो आप कमेंट करेंगे, ठीक है। और जो भी सही आंसर होगा उसको मैं लाइक they दूंगा, वरना अभी तो कम ही लोग हैं, सब्सक्राइबर कम है, तो मैं हार्ट दे दूंगा और बत, और रिप्लाई भी कर दूंगा, ठीक है। Question number twenty two, the salaries of A, B and C are in the ratio three, five and seven. If the salaries were increase by इतना, what would be the new ratio. ये भी आपका होमवर्क है, ठीक है। जो जो होमवर्क है आप सब कमेंट में रिप्लाई करोगे मुझे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, three person A B C whose salaries together amounts to one four four double zero spends eighty percent, eighty five and seventy five percent of their salaries respectively. If their savings are in the ratio eight, nine and twenty, find their respective salaries. देखो उसने क्या बोला है, तीनों की सैलरी का सम दिया है, इनकम दिया है हमें किसका सम, ए बी और सी की इनकम हमें दी है one four four double zero, ठीक। आगे क्या बोलता है कि एक्सपेंडिचर दे रखी है और उनकी क्या दे रखी है, आ, सेविंग्स दे रखी है। चलो इनकम बना लेते हैं, यहाँ बनाते हैं एक्सपेंडिचर और यहाँ बनाते हैं सेविंग्स, ठीक है। अब देखो इनकम हमें नहीं पता ए बी सी की, ठीक है, बट हमें इनके एक्सपेंडिचर और वो पता है, आ, सेविंग्स, ठीक है। पहला ए है, दूसरा बी, तीसरा सी, ऐसे लिख देता हूँ, ए बी सी। देखो मानो इसकी इनकम भी हंड्रेड एक्स है, इसकी भी हंड्रेड, इसकी हंड्रेड वाई है, इसकी हंड्रेड जेड है, ठीक है। अगर आपको वेरिएबल्स नहीं लेने अभी तो मत लो, इनको आप भूल जाओ कि मैंने अभी कुछ लिखा है, ठीक है। देखो एट्टी परसेंट उसने खर्च कर दिया इसमें, ठीक है, eighty eighty five percent Y ने खर्च कर दिया और सेवेंटी फाइव परसेंट इसने खर्च कर दिया, ठीक है। अब देखो अगर उसने एट्टी खर्च करा है तो कितना बचा होगा, ट्वेंटी। अब इसने एट्टी फाइव परसेंट खर्च कराया तो बचा होगा फिफ्टीन, और इसने पिछहत्तर खर्च कराया तो बचा होगा पच्चीस, ठीक है। अब एक रेशियो तो हमारे पास ये है बीस पंद्रह पच्चीस के, ठीक है। एक रेशियो उन्होंने हमें दे रखे हैं आठ नौ बीस के, तो कर लो कंपेयर।
बीस, पंद्रह, पच्चीस को मैं क्या लिख सकता हूँ? आपको गए फाइव फोर से ट्वेंटी, फाइव थ्री से फिफ्टीन, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ठीक है। उसने क्या दे रखे थे ऊपर? आठ नौ बीस, नौ बीस। देखो ये आठ दे रखा है, ये दे रखा है नौ और ये दे रखा है बीस, तो इसका मतलब क्या है, इनके रेशियो है तो हम उनको कंपेयर कर लेते हैं। फोर बाई थ्री की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें? एट बाई नाइन, ठीक है। अब थ्री बाई फाइव की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है? Nine by twenty. Three by five की वैल्यू हमें दे रखी है नाइन बाई ट्वेंटी, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, ये एक्स है, ये वाई है, ये वाई है, ये जेड है, ठीक है। ये तो दे रखा है ना, कंपेयर करते हैं तो हम। अब देखो तीन, ये एक्स था ना, तो ये आ गया एट्टी एक्स, या है twenty x, Y Y Z Z, ठीक है, ठीक। तो अब देखो ये कितना आ जाएगा, फोर वन ज़ा फोर टू ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो एक्स रेशियो वाई कितना आ गया आपका हो गया टू रेशियो थ्री, ठीक। अब देखो यहाँ से थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव वन ज़ा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो वाई रेशियो जेड कितना आ गया आपका हो गया थ्री रेशियो चार, ठीक है। अब हम इसको और आगे सॉल्व करते हैं। एक चीज़ मिल गई अब मुझे, क्या कि एक्स रेशियो वाई है टू रेशियो थ्री, ठीक है, और वाई रेशियो जेड कितना है थ्री रेशियो फोर, तो ये भी कितना हो जाएगा चार, ठीक है। अब देखो एक्स की वैल्यू मुझे टोटल कितनी मिल गई, एक्स वाई जेड की तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, ठीक है, नौ, X plus Y plus Z की, ठीक है। मैंने सैलरीज कितनी मानी थी, हंड्रेड एक्स, हंड्रेड वाई और हंड्रेड जेड। तो इसका मतलब क्या है कि हंड्रेड और X plus Y plus Z की वैल्यू कितनी आई, हाँ कितनी दे रखी है, one four four double zero, ठीक है। अब हंड्रेड की वैल्यू ऐसी लिख दो, एक्स वाई जेड की वैल्यू कितनी है नाइन, ठीक है, इसकी एज्यूम्ड वैल्यू है नाइन, रियल वैल्यू कितनी है one four four double zero. और देखो डबल जीरो से डबल जीरो खत्म, तो एक की वैल्यू कितनी आई आपका हो गया सोलह, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई सोलह। अब जो हमसे जो भी पूछेगा ना वो हम सब निकाल देंगे। अब उसने क्या पूछा हमसे, फाइंड देयर रेस्पेक्टिव सैलरीज, ठीक है। अब हमें एक्स की value X hundred X hundred Y और हंड्रेड जेड निकालना है, ठीक। तो सैलरीज बतानी है, तो मुझे हंड्रेड एक्स, हंड्रेड वाई और हंड्रेड जेड की वैल्यू बतानी है। अब देखो एक यूनिट की वैल्यू सोलह है और एक्स की यूनिट की वैल्यू कितनी है दो, तो सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है, बत्तीस और इंटू हंड्रेड तो डबल जीरो, ठीक है। अब वाई की वैल्यू कितनी तीन है, कितनी है तीन, और जेड की है चार, तो देखो थ्री इंटू सोलह आपका हो गया forty eight, forty eight double zero, और थ्री इंटू चार आपका हो गए चार ही है ना, चार, सोलह इंटू चार आपका हो गया चौंसठ और डबल जीरो। तो रेस्पेक्टिव सैलरी कितनी आ गई, ये आ गई ए की, ये आ गई बी की, ये आ गई सी की। देखो ये क्वेश्चन मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ, ठीक है।
देखो उसने हमसे क्वेश्चन में क्या बोला था, उसने हमें बोला था कि ए बी सी की सैलरीज का जो सम है वो कितना है, वन फोर डबल ज़ीरो, ठीक है। फिर मैंने क्या कहा कि मैंने इसकी इनकम मान ली हंड्रेड एक्स, इसकी मान ली हंड्रेड वाई, इसकी मान ली हंड्रेड जेड, ठीक है। अब उसने क्वेश्चन में बोला कि इसने एट्टी परसेंट उड़ा दी ई ने, वो एक्सपेंडिचर इसका एट्टी परसेंट है ए का, इसका एट्टी फाइव परसेंट है, इसका सेवेंटी फाइव परसेंट है, तो हंड्रेड का एट्टी परसेंट तो एट्टी रहेगा, ठीक है। अब इनकम अगर सौ है, एक्सपेंडिचर अस्सी है, तो खर्च तो सेविंग कितना आएगा आपका, अगर सौ माइनस अस्सी बीस एक्स, ठीक है, सौ माइनस पिचासी पंद्रह एक्स, ठीक। अब सौ माइनस पिछहत्तर पच्चीस एक्स, ठीक। अब एक सेविंग का रेशियो हमने निकाला बीस पंद्रह पच्चीस, ठीक है। एक सेविंग का रेशियो इन्होंने हमें दे रखा है नौ आठ और बीस, तो हमने क्या करा, दोनों को क्या, क्या करा, आ, वो कर लिया, क्या कंपेयर कर लिया। देखो बीस पंद्रह पच्चीस को हम क्या, इसका रेशियो कितना होएगा, फाइव फोर से ट्वेंटी, फाइव थ्री से फिफ्टीन, फाइव से ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये हमारा कैलकुलेटेड रेशियो है, ये रेशियो उनका है, तो हमने क्या करा, इससे कंपेयर कर लिया। देखो आप किसी को भी कर सकते हो, मैंने एक्स और वाई को लिया, फिर वाई और जेड को लिया, आप एक्स, एक्स और जेड को भी ले सकते हो, ठीक है। तो देखो ये एक्स है, ये, ये वाला एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, ठीक है। तो four x upon three y की वैल्यू कितनी है, एट बाई नाइन। देखो four x upon three y की वैल्यू कितनी है, एट बाई नाइन। और देखो three y three, three Z, three y upon five z की वैल्यू कितनी है, आपका हो गया नाइन बाई ट्वेंटी। तो मैंने यही तो करा है ना, ठीक है। तो इससे एक्स की वैल्यू मिल गई टू बाई थ्री और इससे मिल गई थ्री बाई फोर, ठीक है। अब देखो बाई दोनों में तीन है तो तीनों बराबर हो गए, दो तीन और चार, ठीक, दो तीन और चार। अब देखो x plus y plus z की वैल्यू मेरे पास आ गई नौ, ठीक है। और सैलरीज कितनी थी, hundred x, hundred y, hundred z, ठीक है। तो हंड्रेड मैंने कॉमन ले लिया, ठीक है, और x plus y plus z का एक साथ लिख दिया। अब देखो ये इसकी एज्यूम्ड वैल्यू है और इसकी रियल वैल्यू है, ठीक है। तो ज़ीरो से मैंने ज़ीरो उड़ा दिए, ठीक है। अब सिक्सटीन इंटू नाइन कितना था, वन फोर्टी फोर। तो एज्यूम्ड वैल्यू किसके, एक एज्यूम्ड वैल्यू की जो रियल वैल्यू है सोलह, ठीक है। अब उसने कहा था रेस्पेक्टिव रेश सैलरीज बतानी है, तो अगर एक्स की वैल्यू रियल एज्यूम्ड वैल्यू दो है, वाई की एज्यूम्ड वैल्यू तीन है, जेड की एज्यूम्ड वैल्यू चार है, ठीक है। तो सोलह इंटू दो बत्तीस, सोलह इंटू तीन अड़तालीस, sixteen into four sixty four, ठीक है। अब हंड्रेड एक्स है, हंड्रेड वाई है, हंड्रेड जेड है, तो ये भी आ गए, ठीक है, ये भी आ गए। तो इसका मतलब क्या आंसर हो गया, बत्तीस सौ, अड़तालीस सौ और छः हज़ार चार सौ, ठीक है। तो ये इसका आंसर है, आंसर, ठीक है, आंसर, ठीक। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है the ratio of the radius of the two circle is two ratio five, find the ratio of their areas. अब देखो एरिया का फॉर्मूला आपको पता होगा क्या होता है, pi by four D square, ये होता है, या पाई आर स्क्वायर, ये होता है ना फॉर्मूला आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखो इसमें स्क्वायर है ना, रेडियस का स्क्वायर है, ठीक है, एरिया में तो इस, इनका भी स्क्वायर ही लेंगे हम, ठीक है। अब एरिया का रेशियो निकालना है तो इनका स्क्वायर कर लो, चार रेशियो पच्चीस, ठीक है। अब देखो पाई से तो पाई उड़ जाएगा ना, बचेगा क्या, स्क्वायर से बचेंगे, ठीक। Question number twenty five, the ratio between the two number is three ratio four, if the each number be increase by two the ratio becomes seven by nine, find the number. देखो बहुत आसान, तीन रेशियो चार इनका रेशियो दे रखा है और जो नंबर है वो सेवन रेशियो नाइन हो गया अब, ठीक है। अब बोला कि ईच नंबर, जो दोनों नंबर है वो दो से बढ़ा दिए। अब देखो डिफरेंस देखो कितना है, ये पाँच का है, यहाँ है कितना चार का। देखो अब सेम डिफरेंस आना चाहिए था ना, जब सेम चेंज आएगा, जब सेम नंबर डिक्रीज करा है तो मतलब क्या है, इन दोनों को सेम होना था। अब सेम कैसे बनाएंगे, इन दोनों का डिफरेंस दो है, इनका एक है, तो एक काम करो इसको, इसको एक से मल्टीप्लाई करो, इसको दो से, तो कितना आएगा, दो से मल्टीप्लाई करो तो छः रेशियो आठ। ये सेम क्वेश्चन ऊपर करा है हमने ऐसा ही, ठीक है। यह कितना आएगा, सेवन रेशियो नाइन। अब देखो इसमें भी एक का चेंज है, इसमें भी एक का चेंज है, ठीक है। अब एक की वैल्यू हमें दे रखी है दो, बोला ना two is subtracted, two is subtracted, तो हमसे नंबर पूछे हैं, तो देखो हम नंबर कितने होंगे, अगर एक की वैल्यू दो है तो the ratio of the monthly income of John and Johnson is six ratio seven respectively, while the ratio of their saving is five ratio six, ठीक है। इनकम का रेशियो दे दिया, सेविंग का दे दिया। If the monthly expenditure of the John and Johnson is seven thousand and eight thousand, find the monthly income of Johnson, ठीक है। तो आसान क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे लिख लो जॉनसन, यहाँ लिख लो जॉन, जॉन और जॉनसन, ठीक है। बड़े वाले को मैंने जे ओ से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक। अब देखो हमको क्या दे रखा है, इनकम दे रखी है और सेविंग दे रखी है, ठीक है। देखो इनकम का रेशियो कितना है, छः रेशियो सात, और सेविंग का रेशियो है पाँच रेशियो छः, तो यहाँ पे आ जाएगा छः एक्स सात एक्स, ठीक है। यह आ जाएगा पाँच वाई छः वाई। ये मैं रेशियोज केवल आपको समझ में आए, डिफ्रेंशिएट कर पाओ इसलिए लिखा है, वरना मैं नहीं लिखता इन्हें, ठीक है। अब बोला है कि जो मंथली एक्सपेंडिचर है वो सात हज़ार और आठ हज़ार है, ठीक है। अब देखो अब इसके एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना आएगा, seven thousand upon eight thousand, ठीक है। रेशियो कितना आया आपके को, सेवन रेशियो एट आया, ठीक है। और इनके हिसाब से कितना आ रहा है, six x minus five y, कितना है, seven x minus six y, ठीक है, यही तो है। अब इनको इक्वेट कर दो, देखो six x upon five y upon seven x minus six y equals to seven ratio eight, ठीक है। सिक्स एट जा फोर्टी एट एक्स और एट फाइव जा फोर्टी वाई, ठीक, फोर्टी वाई, सेवन सेवन जा forty nine x, seven six जा फोर्टी टू वाई, ठीक है। अब एक्स को इधर ले जाओ तो कितना बचेगा एक्स, ठीक है। अब ये आ जाएगा टू वाई, तो x equals to two y है, ठीक है। अब देखो, अब इसका मतलब क्या है, जहाँ भी एक्स होगा वहाँ पे दो रख दो और जहाँ भी वाई होगा उसको एक रख दो। तो देखो एक्स की जगह हम रख देंगे दो, वाई की जगह रख देंगे एक, ठीक है। तो ये बारह हो गया, ये पाँच हो गया। हमसे किसकी पूछी है, जॉनसन की पूछी है, तो जॉनसन की रखेंगे। तो ये हो गया चौदह, चौदह और ये हो गया छः, ठीक है। अब देखो इनकम ये है, सेविंग ये है, तो एक्सपेंडिचर कितना होता है, एक्सपेंडिचर होता है income minus saving equals to expenditure. अब देखो चौदह माइनस छः कितना होगा, आपका हो गया आठ, आठ और आठ की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, आठ हज़ार, आठ की वैल्यू दे रखी है आठ हज़ार, तो एक की वैल्यू कितनी होगी, एक हज़ार। अब हमसे जो भी पूछेगा ना वो निकाल देंगे हम। उसने हमसे क्या पूछा है, मंथली इनकम ऑफ जॉनसन। तो देखो इसकी इनकम कितनी है, चौदह, और एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, हज़ार, तो इनकम कितनी हो गई, चौदह हज़ार, एक दो तीन, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो गया, चौदह हज़ार, ठीक। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ratio of the monthly income of Sudhir and Sudha is four ratio five respectively and the respective saving is four thousand and six thousand, ठीक है। If the ratio of the expenditure is eight ratio nine then the monthly expenditure of the Sudha is. Same question है, बस ऊपर एक्सपेंडिचर दे रखा था, इसमें सेविंग दे दिया है। देखो इनकम यहाँ पे लिखो इनकम, यहाँ लिखो सेविंग, यहाँ पे इस बार लिखेंगे हम एक्सपेंडिचर, क्यों, क्योंकि एक्सपेंडिचर का रेशियो दिया है, ठीक है। और यहाँ लिख दो सेविंग, ठीक। ये ऊपर नीचे लिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए लिखता हूँ मैं। सुधीर, ये हो गया सुधा, ठीक है, सुधा। देखो इनकम का रेशियो कितना है, फोर एक्स, और ये कितना है, फाइव बाई, ठीक है। अब इनका इसका मंथली एक्सपेंडिचर हमें निकालना है, एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना देखा है, ये फाइव एक्स आएगा, ठीक है। ये कितना है, एट वाई, ये है नाइन वाई, ठीक है। अब देखो, अब बताओ उसी तरीके से करूँ कि आ, दूसरे के तरीके से करूँ। देखो इसको हम कहते हैं वेरिएबल के तौर पे, ठीक है। अब देखो इनकम पता है मुझे, एक्सपेंडिचर पता है, तो सेविंग कितना आएगा आपके हो गए four x minus eight y equals to saving. अब सेविंग कितनी दे रखी है, चार हज़ार, चार हज़ार, एक दो तीन, ठीक है। अब देखो इनकम माइनस एक्सपेंडिचर और सेविंग कितनी दे रखी है, छः हज़ार, ठीक है। Five x minus nine y equals to five thousand. देखो एक क्वेश्चन करने के कई तरीके होते हैं, ठीक है। सिक्स थाउजेंड दे रखा है ये, अब सॉल्व कर लो। बस ये है कि थोड़ा आ, मेरे को टीडियस लगता है, तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा ये एक्स, देखो ये कट जाएगा ना, ये फोर से कटेगा तो कितना आ जाएगा, x minus two y equals to one thousand, ठीक है। अब देखो ये, ये फाइव एक्स है और ये एक्स है, तो इसकी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव एक्स ये आ जाएगा टेन वाई और ये कितना आ जाएगा फाइव थाउजेंड, ठीक। अब ये प्लस का माइनस हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा। अब ये दोनों खत्म हो गए। अब टेन वाई में से नाइन वाई घटाओगे तो वाई बचेगा, छः हज़ार पाँच हज़ार घटाओगे तो एक हज़ार बचेगा, ठीक है। अब वाई की वैल्यू मिल गई, एक्स की निकाल लो, एक्स कितनी थी, x minus y equals to one thousand थी ना, x minus y equals to one thousand थी, ठीक है। हाँ, वन टू वाई थी ये, टू वाई, ठीक है। एक्स की अभी कितना हो गया, ये हो गया x minus two thousand equals to one hundred, one thousand. तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, तीन हज़ार, ठीक है, तीन हज़ार हो गई। अब वो उसने क्या पूछा है, find the expenditure of the Sudha. अब सुधा का एक्सपेंडिचर बताना है, तो सुधा कहाँ है, आ, ये है ना सुधा, ये नाइन वाई की वैल्यू बतानी है, तो वाई की वैल्यू कितनी है हज़ार, नाइन वाई की वैल्यू कितनी होगी नौ हज़ार, तो इसका आंसर कितना आ गया ऑप्शन नंबर ए। देखो ये आ, सेम क्वेश्चन मैंने आपको दो तरीके से करके दिखा दिया, नाइन थाउजेंड, ठीक है आंसर। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और जहाँ तक मुझे लगता है ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इस सेक्शन का, मतलब इस, आ, वीडियो का। बहुत सारी practice तो मैं लाता रहूँगा, ठीक है। The ratio of the number of the pens Rajat and Anand together have to the number of the pens Ankit has is seven ratio nine in ratio है, ठीक है। देखो रजत और आनंद के पास में जो पेन है उसका ratio अंकित से कितना है, सेवन ratio nine है, ठीक है, nine. If Rajat lost ten pens, Rajat के, के दस पेन खो गए, while Ankit lost ten pens, then the ratio becomes six ratio seven. देखो रजत के भी खो गए और अंकित के भी खो गए, ठीक है। अब देखो ये है सेवन एक्स, ये है नाइन एक्स, कितने पेन खो गए रजत के, माइनस पाँच, ठीक है, और अंकित के कितने खो गए, माइनस दस, ठीक है। तो जो न्यू ratio है वो बन जाता है छः ratio सात, ठीक। रजत है twenty five percent less number of pens than Anand. अब देखो रजत के पास कितने पेन है, थर्टी सेवेंटी फाइव परसेंट कम है, थर्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट कम है, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट पेन ही है किसके, आनंद के, ठीक है। Then Anand find the sum of the number of the pens of Rajat and Ankit. तो रजत और अंकित के पेनों का हमें सम बताना है, ठीक है। अब देखो ये है seven x minus five, seven x minus five, ठीक। अब ये कितना है, nine x minus ten, nine x minus ten. अब ratio कितना देखा है, छः ratio सात। अब देखो सेवन सेवन से कितना होता है, फोर्टी नाइन एक्स, और सेवन फाइव से होता है थर्टी फाइव, ठीक है, अब देखो सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर एक्स, ठीक है, और सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी। अब देखो फिफ्टी फोर है, ये फोर्टी नाइन है, तो इसको इधर ले जाओ। अब चौदह में से नौ हो गया, आप क्या हो गए पाँच, फाइव एक्स। अब ये माइनस का पैंतीस है, ये माइनस का साठ है, तो इधर लेके जाओगे तो प्लस साठ हो जाएगा, तो कितना बच देगा ये पच्चीस। ठीक है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई पाँच। ठीक, अब हमसे क्या पूछा है, उसने हमसे पूछा है कि number of the pens Ankit and Rajat has. देखो अंकित और रजत के पेन्स पूछा है हमसे, ठीक है, रजत के। अब देखो एक्स की वैल्यू पाँच है हमारे पास में, ठीक है। अब देखो अंकित के पास कितने हो गए पेन, फोर्टी फाइव, नाइन फाइव से फोर्टी फाइव, और इन दोनों के मिला के कितने हो गए, सेवन फाइव से थर्टी फाइव, ठीक है, पैंतीस। अब उसने एक बात तो बोली है कि जो रजत के पास है वो सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ अंकित है, ठीक है। अब देखो टोटल पेन अगर हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव है ना, हाँ। अब थर्टी फाइव परसेंट, ठीक, और उसने बोला है कि रजत के पास में कितने सेवेंटी फाइव परसेंट हैं, किसके, अंकित के। तो सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होता है, थ्री बाई फोर। तो किससे कंपेयर कर रहे हो आप, अंकित से। तो अंकित के पास कितने हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ हैं। तो अगर अंकित के पास चार पेन हैं तो रजत के पास कितने हो जाएंगे, अंकित के बोला हूँ, अगर आनंद के पास चार पेन हैं तो रजत के पास कितने हो जाएंगे, आपका हो गए तीन हो जाएंगे। तो टोटल पेन इनके पास कितने हो गए, आपका हो गए टोटल हो गए इनके पास चार तीन सात, तीन प्लस चार, ठीक है, ये हो गए सात। और ये होगी एज्यूम्ड वैल्यू, और ये कितनी है रियल वैल्यू। तो मतलब एक की वैल्यू कितनी हो गई, आपका हो गया एक की वैल्यू हो गई पाँच, ठीक है, पाँच, ठीक है। तो अब रजत के पास कितने पेन होंगे, आपका हो गया एक की वैल्यू पाँच है तो पाँच, तो रजत के पास तो तीन है, तो कितने होंगे पंद्रह, पंद्रह यूनिट्स, ठीक है। अब उसने हमसे क्या पूछा है, सम पूछा है अंकित का और रजत का। अंकित के पास पैंतालीस है, ठीक है, और रजत के पास पंद्रह है, तो ये पैंतालीस है और ये पंद्रह है, और पंद्रह पैंतालीस कितने होते हैं, सबको पता है साठ होता है। तो इसका आंसर कितना आ गया, साठ, ठीक है, साठ। आंसर लिख देता हूँ, यह है आंसर, कहाँ लिखूँ साफ साफ जिससे कि भविष्य पाठकों के लिए आसानी हो जाए, ठीक है। कितने हो गए अंकित और के पास, इनिशियली पूछा है, कितने हो गए, इनिशियली तो बताया मैंने भी, पैंतालीस और कितने पंद्रह, साठ, ठीक है। अब मूव करते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन और है अभी अपना, वो ट्वेंटी एट लास्ट क्वेश्चन ही था, चलो बोनस क्वेश्चन मिल गया आपको एक। The ratio of the radius of the circle to the side of the square is seven ratio ten. अच्छा देखो सर्कल का रेडियस और स्क्वायर के साइड का रेशियो कितना है, सेवन रेशियो टेन, ठीक है। आगे बोलता है if the ratio of the perimeter to the Perimeter of square to the perimeter of the circle is ten ratio eleven. देखो अब दोनों के पेरीमीटर से कंपेयर कर रहा है। अब आपको पता है ना सर्कल का पेरीमीटर होता है टू पाई आर और स्क्वायर का होता है फोर ए। देखो इसमें भी सिंगल पावर है, इसमें भी सिंगल पावर है, तो बोलता है find the area of the circle, ठीक है। अब एरिया का हमको क्या पूछता है, सर एरिया पूछ रहा है, ठीक है। अब देखो पेरीमीटर का रेशियो हमें दे रखा है कितना, आ, दस बाई इलेवन, ठीक है, दस बाई इलेवन, ठीक है। अब देखो टू वन ज़ा टू टू ज़ा, ठीक है, और ये रेशियोज उसने उल्टे दिए, क्या बोला है, स्क्वायर टू सर्कल, तो ये हमें उल्टा करना होगा क्योंकि हमने फॉर्मूले उल्टे लिखे हैं, ठीक है। तो ये कितना आएगा, eleven by ten, eleven by ten, ठीक है। तो इसे सॉल्व कर लो अब, ये आ जाएगा टू वन जा टू टू ज़ा, तो pi r upon two a equals to eleven by ten, ठीक है, यही है ना। अब देखो रेशियोज की वैल्यू कितनी है, सेवन बाई टेन। अब पाई की वैल्यू कितनी होती है आपका, ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है। अब ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख दिया तो इसकी कोई वैल्यू जरूरत नहीं है, तो टू वन ज़ा टू इलेवन ज़ा, ठीक है, इलेवन से इलेवन ख़त्म, तो कितना आया r equals to r by a equals to seven by ten. ये तो वही आ गया जो हमने पहले निकाला था। तो इसका मतलब पता क्या हुआ कि जो एरिया ऑफ द सर्कल है ना वो निकलेगा ही नहीं। इसका आंसर कितना हो गया, ऑप्शन नंबर डी, ठीक। तो ये था आज की क्लास के लिए। अब मिलेंगे अगली क्लास में, और अपने डेली mains के सेट क्वेश्चंस आते हैं, एक डी आई आती है या कैसलेट, ठीक है, pre के भी आते हैं, concept वीडियोस भी चल रही हैं, puzzles भी आते हैं, बहुत सारा कंटेंट है, ठीक है। आप देखोगे तो मन खुश हो जाएगा। ये वाले क्वेश्चन भी आपने देखे होंगे कि हर तरीके के कवर किए हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी करवाए हैं, ठीक है। और सब्सिक्वेंट और इसकी जो अगली वीडियोस होंगी वो टाइम टू टाइम आती जाएंगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक बार पढ़ा दिया फिर छोड़ दिया, ऐसा नहीं करता मैं, ठीक है। रिवीजन के लिए वीडियोस आती जाएंगी, ठीक है। तो अब मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक जय हिंद। और आपको पता है ना इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, इसकी पीडीएफ मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका नाम क्या है, concept Vardhanam, C O N C E P T, ठीक है, concept Vardhanam, V A R D H A N A M, बिना स्पेस के देखना टेलीग्राम पे, ठीक है, वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। सारी पीडीएफ के लिए आपको इस पे जुड़ना पड़ेगा, इस पे बिना जुड़े आपको पीडीएफ्स नहीं मिलेंगी, ठीक है। विद एनोटेशन मिलती है वहाँ पे पीडीएफ जैसी आपको दिख रही है इस समय, ठीक। तो अब चलते हैं फिर, सी यू.